सर अगले चैप्टर आ जाते हैं सर, बहुत इंटरेस्टिंग है, अदर सोर्स, काफी बच्चों की डिमांड है। थ्योरी अगेन कहूँगा सर, इसके थ्योरी के लिए कहाँ जाना है आपको, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पीडीएफ वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जो बच्चे पेड है उनको तो मिल ही गया है, टेंशन ही नहीं है। कहता है कि what do you understand by income from other source, give item income other source. बताइए इनकम अदर सोर्स क्या होता है। अदर सोर्स का मतलब होता है जो इनकम हमारे बाकी के चार हेड के अंदर कवर्ड नहीं होते, सैलरी, एचपी, पीजीबीपी और कैपिटल गेन, तो वो कहाँ शिफ्ट कर दिया जाता है, अदर सोर्स में। ऐसे कुछ लिस्ट जो जो अदर सोर्स में आता है, जैसे डिविडेंड हो गया, इंटरेस्ट हो गया, आपका फैमिली पेंशन हो गया, इसके साथ साथ क्या हो जाता है आपका, मैं लॉटरी विनिंग हो गया, डिविडेंड हो गया आपका, एनी विनिंग फ्रॉम लॉटरी हो जाता है sir, any income letting out machinery, machinery को लेट आउट किया, लेकिन यहाँ पे आपका बिजनेस जो होना नहीं चाहिए मशीनरी को किराए पे देने के लिए, यहाँ पे आपका होना चाहिए सर आपके बिजनेस के लिए। इसके बाद any income from the letting out building, building सब लेटिंग आउट बिल्डिंग कर दिया आपने, किराए पे लिया और आपने आगे फर्दर किसी को किराए पे दे दिया। आपका fund of employ, provident fund से जो भी इंटरेस्ट मिलेगा अनरिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में, उससे जो इंटरेस्ट मिलेगा वो यहाँ पे टैक्सेबल हो जाएगा सर। इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटी, किसी भी सिक्योरिटी पे, डिबेंचर पे या बैंक लोन वगैरह किसी पे भी आपका बैंक एफडी वगैरह पे इंटरेस्ट मिलता है, अदर सोर्स का पार्ट होगा। Amount receive key man insurance, key man insurance से, की मैन इंश्योरेंस क्या होता है सर, आपने पर्टिकुलर किसी इवेंट के लिए, किसी पार्ट के लिए एम्प्लॉयर ने अपने एम्प्लॉय का इंश्योरेंस कर दिया ताकि उसका नुकसान ना हो पाए, इसलिए। इसके बाद इंडिविजुअल एचयूएफ के बीच का अगर देखा जाए तो receive during the previous year some money property without consideration होगा तो वो अदर सोर्स का पार्ट माना जाएगा। Sir interest on completion and compensation enhancement आपने देखा था, जब कभी भी गवर्नमेंट कंपलसरी एक्वायर कर लेती है प्रॉपर्टी को, डिस्प्यूट के केस में बाद में अगर हमें वो पैसा मिलता है तो जितना भी इंटरेस्ट मिलेगा फिफ्टी परसेंट एग्जाम देके फुल्ली क्या कर देंगे सर, टैक्सेबल कर देंगे। I don't know fifty percent लिखा है नहीं लिखा, लिख देना है आपने। एडवांस मनी फॉरफीचर एक चार दो हजार चौदह के बाद हमारा अदर सोर्स का पार्ट होगा, तो ये कुछ इनकम लिख दिए हैं। आगे कहता है कि एन्यूमरेट द आपको deduction allow under income from other source, ऐसा कौन सा है जहाँ डिडक्शन अलाउड है इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। तो sir following income, number one reasonable income assessee by way of commission, commission के वे में मिलता है, उसके ऊपर कमाने के लिए जो भी खर्चा आपको करा है कमीशन लेने के लिए वो डिडक्शन आपको अलाउड है sir. In case of income from machinery plant furniture building, rent पे देते हो वहाँ पे डेप्रीशिएशन वगैरह यहाँ क्लेम करना आपको अलाउड है, क्योंकि रेंट पे दिया तो उसका खर्चा जो है वो ले सकते हो। रिपेयर वगैरह बिल्डिंग वगैरह करवाते हो तो अलाउड है सर। रिपेयर इंश्योरेंस वगैरह देते हो तो अलाउड है। सिंपल सी बात है, अदर सोर्स की इनकम को कमाने के लिए जो खर्च कर रहे हो वो सारा आपको एक्सपेंस माइनस करने के बाद नेट आपको करना है। इसके बाद सर पंद्रह हजार रुपये फैमिली पेंशन के लिए अलाउड है, पंद्रह हजार which ever is lower, fifty percent यहाँ पे डाल दिया है आपका सारी बातों को। Discuss family pension, family pension क्या होता है सर, जब कभी भी डेथ हो जाता है मेन जो कि जॉब कर रहा है तो उसके परिवार वालों को जो पेंशन मिलता है that is a family pension. यहाँ पंद्रह हजार रुपये one third of the family pension क्या होता है हमारा exempt which ever is lower, बाकी पार्ट हमारा टैक्सेबल हो जाता है।
तो ये था सर हमारा पूरा का पूरा क्या, अदर सोर्स। अदर सोर्स भी बहुत बड़ा नहीं है, डिटेल वीडियो भी आएगी और मैं अभी वन शॉट सिर्फ सुनना है आपने और उसके हिसाब से अप्लाई करना है, वन शॉट में करवा रहा हूं मैं।